इस वीडियो में बात करेंगे SPOM टेस्ट का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करोगे, डिटेल में बात करेंगे। जिन बच्चों को डाउट आ रहा है SPOM टेस्ट कहते किसको है, कब देना है, इसके लिए कैसे रजिस्ट्रेशन करना, कैसे SPOM का लेक्चर देखना, लेक्चर देखने के बाद कैसे टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन करना, डिटेल वीडियो बना रखे हैं। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको डाउट है Chartered Studies का SPOM से रिलेटेड प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा। और हाँ, इस वीडियो में बात करने वाले, जब आप SPOM टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन कर देते हो, इसके बाद आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। इसके लिए करना क्या होगा, जिस पोर्टल से आप टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन करोगे, पोर्टल का नाम है S P M T dot I A I dot O R G के वेबसाइट पे आ जाना है। उसके बाद आपको sign in with S S P कर देना है। एस एस पी पोर्टल के थ्रू आपको इस पर क्लिक करना है। मैं ऑलरेडी लॉग इन कर चुका हूं तो सीधा रीडायरेक्ट हो जाएगा पोर्टल पे। आप लोग अपना यूजर आईडी पासवर्ड दे करके लॉग इन कर सकते हो। इसके बाद जिस टेस्ट के लिए आप रजिस्टर्ड किए होगे उसके साइड में टेस्ट सीट बुक होगा, उसके बगल में डाउनलोड एडमिट कार्ड शो करेगा। आपको उस पर क्लिक करके एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर देना है। जिस दिन आपका टेस्ट होगा पीडीएफ फॉर्मेट में इसको प्रिंट आउट निकलवा लेना, माफ करना, प्रिंट आउट निकलवा करके आप चाहो तो कलरफुल या नहीं तो ब्लैक एंड व्हाइट सेंटर पे लेके आपको जाना है। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो रहा होगा। आप चाहो तो कलरफुल प्रिंट आउट निकलवा सकते या नहीं तो black and white print out निकलवा करके जा सकते, कोई दिक्कत वाला बात है नहीं बच्चों। और हाँ, कोई भी आपके मन में एडिशनल डाउट है, यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। और हाँ, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और प्लेलिस्ट जरूर देख लीजिएगा, SPOM से रिलेटेड आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो हम लोग सीख गए कैसे आपको एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना है। इसी तरीके से आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। कोई भी एडिशनल डाउट हो, मुझसे बातें करना हो तो सीधा का सीधा आप मुझे मैसेज कर सकते हो Chartered Studies के इंस्टाग्राम पे। और हाँ, छोटा मोटा डाउट हो तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हो। वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज बच्चों सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।